हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं अंकित एक बार फिर से आप सभी लोगों के लिए लेकर के हाजिर हूँ ट्रिपल सी एग्ज़ाम के लिए एक बहुत ही अच्छा वीडियो। तो इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं libre office tutorial और ख़ास करके libre office में यूज़ होने वाले shortcuts के बारे में हम बात करेंगे और कुछ ऐसे पॉइंट्स भी याद कर, जानेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। वीडियो देखते समय अगर आपके मन में कोई सवाल आता है, आप कोई चीज़ पूछना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट क्या है। तो सबसे पहले आपको libre office, क्योंकि अभी नया है, अभी कुछ ही दिनों से चलन में आया हुआ है, हम लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, तो हमें इसको फाइल्स के एक्सटेंशंस यूज होने, पता होने चाहिए। जैसे कि हम मान लीजिए अलग-अलग टाइप के फाइल्स को यूज़ करते हैं, जैसे कि libre office writer है, कैल्क है, इम्प्रेस और ड्रॉ है, तो इनके एक्सटेंशन पता होने चाहिए। जैसे कि आपने ms office के भी आपको एक्सटेंशन याद होते हैं या फिर आपको पता होते हैं, तो उसमें क्या, जैसे डॉक्यूमेंट के लिए हम लोग यूज़ करते हैं डॉट डी ओ सी, अगर हम पावर पॉइंट यूज़ करते हैं तो उसके लिए हम डॉट पी पी टी, अगर एक्सेल यूज़ करते हैं तो हम उसके लिए dot Excel X L S, ये हम सभी एक्सटेंशंस यूज़ करते हैं ms office में। लेकिन अब यहाँ पर libre office की हम को पढ़ रहे हैं और libre office के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए आपको एक एक करके मैं आपको एक्सटेंशन बता देता हूँ। कभी-कभी एक्सटेंशन से भी आपके क्वेश्चंस बनते हैं। तो यहाँ पर राइटर, यानी कि राइटर क्या होता है, जो हम ms office में जो वर्ड यूज़ करते हैं वही सेम यहाँ पर राइटर बोलते हैं उसको। तो जो राइटर का एक्सटेंशन होता है डॉट ओ डी टी। अच्छा, ये एक्सटेंशन यूज़ कहाँ होता है, तो ये आपका एक्सटेंशन जब हम किसी फाइल को सेव करते हैं तो ये एक्सटेंशन बताता है कि वो फाइल किस टाइप की है। जी हाँ, एक्सटेंशन आपका फाइल की टाइप, टाइप को डिसाइड करता है। जैसे कि मान लीजिए आपने एम पी थ्री सुना होगा, एम पी फोर सुना होगा, तो एम पी थ्री होता है आपका ऑडियो, कोई ऑडियो होता है, और एम पी फोर क्या होता है आपका एक वीडियो होता है, एक वीडियो का टाइप है। तो इस तरीके से आप डिफरेंस कर सकते हो और हमें पता चल जाता है कि ये कौन सी फाइल है। तो एक्सटेंशन आपका यही करता है। तो राइटर का आपका एक्सटेंशन होगा डॉट ओ डी टी। कैल्क यानी एक्सेल, जो हम ms office में एक्सेल बोलते हैं उसको, और यहाँ पर हम कैल्क बोलते हैं, तो उसका होगा dot O D S. Power point के लिए हम क्या यूज़ करेंगे एक्सटेंशन डॉट ओ डी पी। अच्छा, एक्सटेंशन हम कहीं से अलग नहीं लाते हैं। जब आप फाइल सेव करेंगे, मान लीजिए जैसे आप इम्प्रेस या पावर पॉइंट में फाइल सेव कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिक वो आपका बन जाएगा और आप इससे ढूंढ पाएंगे कि आपकी कौन सी फाइल है। वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और पेंट में आप डिफरेंस कर पाएंगे। पेंट या फिर ड्रॉ की बात करें, libre office में पेंट को क्या कहा जाता है, ड्रॉ कहा जाता है, और यहाँ पर इसका एक्सटेंशन क्या होगा, डॉट ओ डी जी। तो आपको चारों एक्सटेंशन पता होने चाहिए, ms office में क्या बोला जाता है और libre office में क्या क्या एक्सटेंशंस यूज होते हैं। तो ये हो गया एक्सटेंशन का। एक्सटेंशन से भी क्वेश्चंस आपके बनते हैं और ज़रूर से बनते हैं। ये आपका वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मोस्ट आस्क्ड वीडियो है। काफ़ी लोगों ने हम मुझसे इससे कहा कि सर libre office के बारे में बताइए, कुछ शॉर्टकट्स के बारे में बताइए और उसकी जानकारी दीजिए। तो इसलिए मैं आपके कमेंट के आधार पर ये वीडियो बना रहा हूँ। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। वीडियो अगर आपकर आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर से करें। आपको मन में कोई सवाल आता है, कोई चीज़ पूछना चाहते हैं तो बिना किसी हेजिटेशन के पूछ सकते हैं। अच्छा, अब इसमें libre office में कुछ ms office से अलग भी शॉर्टकट्स हैं जो यूज़ होते हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखने हैं। कुछ सेम है ms office की तरह, उसको हम आगे देखेंगे कौन-कौन से सेम है ms office के की तरह, लेकिन जो यू अलग हैं और जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं उनको हम यहाँ पर देख लेते हैं। कौन-कौन से, यानी कि अलग-अलग प्रकार के एक्शंस हैं और उनके लिए अलग-अलग प्रकार के शॉर्टकट्स हैं। अगर हमें न्यू डॉक्यूमेंट, अगर कोई डॉक्यूमेंट ओपन करना है तो कंट्रोल एन का यूज़ करेंगे, कंट्रोल एन प्रेस करेंगे। कोई किसी फाइल को खोलना है, ओपन फाइल, उसके लिए हम कंट्रोल प्लस ओ का यूज़ करेंगे। सेव एज, हमें कोई नई फाइल को सेव करना है तो हम उसके लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस एस का प्रयोग करेंगे। सेव फाइल यानी कि जो फाइल पहले से ही हमारे पास है उसमें हमने कुछ एडिटिंग की, कुछ एक लाइन जोड़ दी, कुछ उससे अलग कर दिया, कुछ हटा दिया, तो उस और फिर बाद में हमें अपने डेटा को सेव करना है, फाइल को सेव करना है, तो हम कंट्रोल एस करेंगे। ms office में क्या होता था, आपको आपको कुछ भी करना हो, नई फाइल को सेव करना हो या फिर एडिट करने के बाद आपको फाइल सेव करना हो, उसमें हम कंट्रोल प्लस एस का ही यूज़ करते थे दोनों सिचुएशन में, लेकिन इसमें अलग अलग हो गया। सेव एस के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस एस और आ, सेव फाइल के लिए control plus S. Print file के लिए हमें क्या करना है, कंट्रोल प्लस पी करना है। एग्जिट libre office यानी कि अब हमें libre office से बाहर जाना है तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस क्यू दबाएंगे और libre office से आप बाहर हो जाएंगे। एक यहाँ पर नया फीचर जोड़ दिया गया है डबल अंडरलाइन का। कौन सा? डबल अंडरलाइन का एक फीचर जोड़ दिया गया है। ms office में आपका सिंगल अंडरलाइन का कंट्रोल प्लस यू करते थे आप, तो आप उसमें सिंगल अंडरलाइन यू कर देते थे किसी भी वर्ड में, किसी भी सेंटेंस में, लेकिन अब यहाँ पर आप डबल अंडरलाइन भी कर सकते हैं। तो कंट्रोल प्लस डी का यूज़ करके आप डबल अंडरलाइन कर सकते हैं। ये शॉर्टकट्स आपको ये ज़रूर से पता होने चाहिए, इनको आप नोट डाउन करते चलें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। करंट विंडो क्लोज करने के लिए हम यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का। हाइपरलिंक, हम किसी पेज में कोई किसी लिंक को देना चाहते हैं किसी स्पेसिफिक जगह पर, तो उसको हम इंसर्ट कराना चाहते हैं, तो उसके लिए शॉर्टकट्स क्या होगा, कंट्रोल प्लस के के द्वारा हम उसका हाइपरलिंक इंसर्ट करा देंगे, जोड़ लेंगे। फुल स्क्रीन, अगर आप libre office में फुल स्क्रीन चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या प्रेस करेंगे, control plus shift plus J आप प्रेस करेंगे तो आप फुल स्क्रीन में आ जाएंगे, पूरे आपके मॉनिटर में वही libre office ही हो जाएगा, बाकी सब कुछ हाइड हो जाएगा। तो ये कुछ शॉर्टकट्स थे, थे जो ms office से अलग थे। अब देख लेते हैं ms office की तरह ही सेम कौन-कौन से शॉर्टकट्स हैं, क्योंकि आ, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, ms office हो या फिर libre office हो, इनका यूज़ वही है। क्या यूज़ करना है, वर्ड का, वर्ड का जो यूज़ है, राइटर का सेम यूज़ है। आप उसमें कोई भी एप्लीकेशन टाइप कर सकते हैं, और जो एक्सेल का यूज़ है वही यहाँ पर कैल्क का यूज़ है। उसमें आप कोई भी गणितीय काम कर सकते हैं, उसमें कोई टेबल बना सकते हैं, प्लस माइनस कर सकते हैं। तो सेम यूज़ है दोनों का, कोई इसमें डिफरेंस नहीं, बस अलग नाम दे दिया गया और अलग अलग कंपनी ने इन दोनों सॉफ्टवेयर्स को बना दिया है। चलिए अब देख लेते हैं ms office की तरह सेम शॉर्टकट्स या सेम एक्शंस इसमें कौन-कौन से। अंडू के लिए वही सेम है कंट्रोल प्लस जेड, रिडू के लिए कंट्रोल प्लस वाई। बहुत ही दो अच्छे दो ये कमांड हैं जो आपको पता होना चाहिए। मान लीजिए हमसे कोई गलती हो जाती है तो हम कंट्रोल प्लस जेड कर दें, और अगर हमें पता चलता है कि नहीं वो गलत नहीं था, वो एकदम सही टाइप किया हुआ था, सही लिखा गया था, तो उसको हम कंट्रोल प्लस वाई से दोबारा फिर से ला सकते हैं। बहुत ही अच्छी ये दोनों कमांड है। कट के लिए हम वहाँ पर भी कंट्रोल प्लस एक्स यूज़ करते थे और यहाँ पर भी हम कंट्रोल प्लस एक्स यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस सी, पेस्ट के लिए control plus V, select all के लिए कंट्रोल प्लस ए, और फाइंड के लिए हम क्या करेंगे कंट्रोल प्लस ए फाइंड के लिए। यानी कि ms office से ये आपके कुछ रिलेटेड शॉर्टकट्स हैं जो आपको काफ़ी आसानी से याद हो गए होंगे, क्योंकि आप लोग सभी ms office काफ़ी समय से यूज़ करते आ रहे हैं। चलिए अब ले लेते हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको पता होना चाहिए और अधिकतर आपसे पूछे भी जाते हैं आपके एग्जाम में। तो आपको अगर आप मान लीजिए कोई फाइल टाइप कर रहे हैं, कोई फाइल बना रहे हैं, तो उसमें आपका मान लीजिए मान लीजिए ये एक पूरा पैराग्राफ है, तो यहाँ पर ये पैराग्राफ है तो ये आपकी लाइन की स्टार्टिंग है, तो आपको लाइन की स्टार्टिंग में जाना है तो आप होम बटन को या होम की को प्रेस करेंगे, तो अगर आप जैसे ही होम की को प्रेस करेंगे तो आप लाइन की स्टार्टिंग में आ जाएंगे। और अगर आपकी अगर आप पेज की स्टार्ट में जाना चाहते हैं, पेज की शुरुआत में जाने के लिए आप क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस होम पे प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर पेज के स्टार्टिंग में पहुँच जाएंगे। और मान लीजिए ये पेज की स्टार्टिंग और ये पेज की एंडिंग है, तो जैसे ही आपने कंट्रोल प्लस होम प्रेस किया तो आप पेज की स्टार्टिंग में पहुंच जाएंगे। राइटर में अधिकतम जूम कितना होता है, पेज का आप कितना अधिकतम मैक्सिमम जूम कर सकते हैं, ये हाँ जी हाँ, ये भी ms office में काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता था, तो आपका ये libre office में भी पूछा जाता है और आपका आगे भी पूछा जाएगा। तो अधिकतम जूम राइटर में होता है, यानी कि राइटर मैंने आपको सेम सेम बताया क्या होता है, वर्ड की तरह ही यहाँ पर राइटर बस नाम बदल दिया गया है। तो सिक्स हंड्रेड परसेंट जूम, कैल्क यानी कि एक्सेल में अधिकतम जूम फोर हंड्रेड परसेंट और इम्प्रेस यानी कि पावर पॉइंट में अधिकतम जूम थ्री थाउजेंड परसेंट आपका अधिकतम जूम होता है। तो इन दोनों चीज़ को आप जरूर से याद रखें, अलग-अलग जूम परसेंट को याद रखें। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, कैल्क यानी कि एक तरह का एक्सेल में रो की अधिकतम संख्या, रो और कॉलम। ms office में जब अगर आपने पढ़ा होगा तो उसमें भी आपको पूछता था कि उसमें भी रो और कॉलम पूछता था, तो यहाँ पर भी आपको रो और कॉलम पूछता है, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कैल्क में रो की अधिकतम संख्या है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six. Calc में कॉलम की अधिकतम संख्या है, maximum number of columns in Calc one thousand twenty four. तो रो एंड कॉलम्स की आपको नंबर संख्या जरूर से पता होना चाहिए। तो ये थे आपके libre office से कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स जो आपके ट्रिपल सी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, या फिर आप libre office यूज़ करते हैं तो उसके लिए भी आपको ज़रूर से पता होना चाहिए।
आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर से करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। अगर आप किसी अन्य टॉपिक पर कोई वीडियो चाहते हैं, आप कोई सजेशन चाहते हैं, आपके मन में कोई सवाल चल रहा है तो आप बिना किसी हेजिटेशन के आप टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं और अपना सवाल पूछ सकते हैं। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक चीज़ ध्यान रखें, stay home, stay safe. Thank you.